विरार में भगवान के घर मंदिर में तीसरी बार हुई चोरी। एक ही मंदिर में तीन बार चोरी होने के बाद भी पुलिस की पकड़ से बाहर है चोर। आखिर विरार पुलिस चोर को पकड़ने में क्यों साबित हो रही है नाकाम? विरार पूर्व सहकार नगर में इच्छापूर्ति माता दुर्गा मंदिर में तेरह तारीख को रात में अज्ञात चोरों ने मंदिर का ताला तोड़कर दान पात्र से हजारों रुपए नकद चोरी कर फरार हो गए। चोरों ने दान पात्रों में जमा हुई हजारों रुपए की नकदी पर हाथ साफ कर दिया। घटना के अगले दिन मंदिर के सेवादार ने लोगों को चोरी होने की जानकारी दी। मंदिर में चोरी होने की जानकारी पर लोग एकत्रित हो गए। वहीं मंदिर में चोरी होने से ग्रामीणों में रोष भी व्याप्त हो गया। इस चोरी की वारदात का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है, जिसमें एक चोर चोरी करके निकलते हुए दिखाई दे रहा है। चोरों ने मंदिर के दरवाजे पर लगा ताला तोड़कर मंदिर परिसर में प्रवेश किया, ऐसी भी जानकारी सामने आई है। मंदिर में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज की छानबीन में तीन अज्ञात जनों द्वारा रात करीब दो से तीन बजे के बीच चोरी की वारदात को अंजाम दिए जाने की बात भी सामने आई है। स्थानिकों के अनुसार इस मंदिर में अब तक यह तीसरी चोरी की घटना है। बार बार इस तरह की चोरी होने के बावजूद चोर अब भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। इस मामले ने विरार पुलिस पर कई बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं। आपको बता दें कि क्षेत्रवासियों का आरोप है कि जब भगवान ही सुरक्षित नहीं है तो ऐसे में क्षेत्रवासी जनता सुरक्षित कैसे हो सकती है? अभी तो चोरों ने मंदिर को निशाना बनाया है, लेकिन ऐसे ही हालात रहे तो वह दिन दूर नहीं जब क्षेत्र के हर घर के ताले टूटने लगेंगे। आपको यह भी बता दें कि खबर लगाए जाने तक इस मामले में पुलिस द्वारा की गई किसी भी तरह की कार्रवाई या चोरों की धरपकड़ आदि की कोई आधिकारिक जानकारी फिलहाल सामने नहीं आई है। Bureau report, Saif news live.
हमारे चैनल SaifNewsLive पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु mobile number seven three eight five nine five two seven eight six अथवा seven seven three eight two six seven seven eight six पर संपर्क करें।